हेलो बच्चों, आपका हमारे Atma Academy परिवार में स्वागत है। आज क्लास 11th का जो हम सेट थ्योरी पढ़ा रहे थे उसका एक नया टॉपिक हम उठाते हैं, Venn Diagram. देखिए Venn Diagram क्या होता है। हमने आपको एक तो सेट बताया था कि सेट क्या होता है कि the collection of well defined object. जब हम कुछ ऑब्जेक्ट्स जो कि वेल डिफाइंड होते हैं उनको जब हम एक जगह कलेक्ट करके रख देते हैं तो उसको हम कहते हैं सेट। जैसे हमने कहा कि भाई इंग्लिश वॉवेल्स जो होते हैं इंग्लिश अल्फाबेट में, उनका सेट क्या होगा या वो एलिमेंट कौन होंगे, तो वो वेल डिफाइंड है, ए आई ओ यू होता है, तो आपने उसको रख दिया, ठीक है। तो ये कहां से लिए आपने, जहां से लिए वो था English alphabet A to Z, ठीक है। यानी आपने जहां से लिए उसका नाम हमने दिया था यूनिवर्सल सेट, यूनिवर्सल सेट कहा था, सार्वभौम सेट होता है वो। यानी कि ये जो ए टू जेड जो था उसमें से आपने निकाले इसको, ए बी सी डी पूरा लिखेंगे इसमें आप। तो वेन साहब ने कहा कि भाई इसको एक डायग्राम के द्वारा दिखाया जाए, ठीक है। इसको हम यू से रिप्रेजेंट करते थे, ठीक है। तो डायग्राम के से कैसे दिखाएंगे, सबसे पहले आइलर साहब ने इसको बताया था और बाद में वेन ने उसको थोड़ा सा ज्यादा मॉडिफाई किया तो उसको Venn Diagram कहा गया। इसके लिए सेट थ्योरी आपको मालूम होनी चाहिए, सेट क्या होता है और उसके जो सबसेट बताए गए वो मालूम होना चाहिए। देखिए वेन साहब ने कहा कि अगर हम एक रेक्टेंगुलर बॉक्स बना दें, ये बॉक्स, तो ये बॉक्स जो है वो बताएगा आपका यूनिवर्सल सेट। मतलब इसके अंदर इसको यू से लिखते हैं, ऐसे यू बना देते हैं, कहीं कहीं पर एस बना होता है और कहीं कहीं पर एक्साई बना होता है, ऐसे एक साइन होता है एक्साई। तो कुछ बुक्स में आपको जब बड़े क्लासेस में आप जाएंगे या आपने कोई स्टैंडर्ड कंपटीशन की बुक उठाएंगे तो हो सकता है वहां एक्साई बना हो, ठीक है, एस भी बना देते हैं। तो उन्होंने कहा ऐसा है कि ये आप यू बना देंगे, इस बॉक्स के अंदर सभी एलिमेंट भरे हुए हैं, सभी एलिमेंट इसमें, ठीक है। और उसमें से मान लिया आपको सेट कौन सा लेना है, A E I O U, A E I O U. तो उन्होंने कहा ऐसा करिए कि एक सर्कल बना दीजिए और ये सर्कल उस सेट को रिप्रेजेंट करेगा और इसके अंदर कहीं भी आप एलिमेंट लिख दीजिए, ठीक है। तो ये Venn Diagram होता है। अब हम बहुत सारे, अ, सेट ऑपरेशंस बताने जा रहे हैं, उसमें Venn Diagram का यूज करेंगे हम, जरा समझिएगा। देखिए, देखिए चूंकि ये मॉडर्न अलजेब्रा है और यहां पर जो जब आप बात NCERT की करेंगे तो वहां तो बहुत सी लिमिटेड क्वेश्चंस हैं, लेकिन जब आरडी शर्मा की करेंगे तो वहां अनलिमिटेड क्वेश्चंस हैं। तो चूंकि यहां पर जो डेरिवेशन होंगे वो आपके लॉजिकल प्रूफ होंगे, यहां पर लॉजिकल, तो वो बहुत सावधानी से इसको पढ़िएगा। अब बात करते हैं operations on set, operation on sets के बारे में बात करने जा रहे हैं।
ऑपरेशंस ऑन सेट, यानी इस दो सेट के बीच में कितने प्रकार के ऑपरेशंस पॉसिबल हैं। सबसे पहला आता है union of set. Union of set, देखिए इसको कहते हैं समुच्चयों का संघ। हिंदी में अगर हम बात करेंगे तो हम कहेंगे समुच्चयों का संघ। संघ लग रहा है कि बहुत सारे संगठन मिल करके एक union बनाते हैं, उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो हम जब बात एक एग्जाम्पल लेते हैं पहले, A is equal to मान लिया हमने लिखा ए बी सी, एक सेकंड, और बी हमने लिखा बी सी डी। तो जब इनका union निकालेंगे तो हम union को लिखते हैं ए यू, यू का आकार बना देते हैं, ये union होता है। इसका मतलब ये होता है कि ए के सभी एलिमेंट और बी के सभी एलिमेंट मिला के रख दीजिए, लेकिन रिपीट नहीं करेंगे। मान लिया बी और सी ए में भी आ रहा है और बी और सी बी में भी आ रहा है, तो आपको इसको दो बार नहीं लिखना है, एक बार ही आपको लिखना है। तो ये क्या हो जाएगा, ए बी सी डी। ये तो हो गया union को लिखने का तरीका, ठीक है। अब इसको लॉजिकली कैसे लिखेंगे, जरा सावधान देखिए ध्यान से, लॉजिकली कैसे लिखा जाता है। अगर लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन लिखें कि लॉजिकली इसको कैसे लिखा जाएगा, देखिए ध्यान से। अगर कोई एलिमेंट ए union बी में है, मान लिया ए है जो है वो ए union बी में है, तो आप क्या कहेंगे कि ए ए में है और लेकिन बी में नहीं है। अगर डी ए union बी में है तो आप कहेंगे डी बी में है लेकिन ए में नहीं है। अगर आप कहेंगे बी ए union बी में है तो आप कहेंगे दोनों में है। मतलब कि अगर कोई एलिमेंट ए union बी में है तो इन दो में से किसी एक में हो सकता है, दोनों में हो सकता है, पक्का नहीं। तो हम लिखेंगे कि x belongs to A union B implies, देखिए ध्यान से, इन दोनों में से किसी एक में होगा तो हम लिखेंगे x belongs to A, bracket में और लगाएंगे x belongs to B, यानी अथवा यहां लिखा जाएगा। अथवा तब होता है जब हमको क्लियर नहीं होता है, पक्का नहीं होता है कि एलिमेंट किसको बिलोंग करेगा। यानी अगर x A union B को बिलोंग करेगा तो x A को करेगा या x B को करेगा, और लगेगा तो किसमें करेगा, union को बिलोंग करेगा, ठीक है। तो ये लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन होता है, या इसको ऐसे भी लिखते हैं A union B is equal to x such that x belongs to A और x belongs to B। तो ये होता है A union B को लॉजिकल लिखने का। तो जब कोई डेरिवेशन आएगा तो उसको चूंकि लॉजिकली प्रूव करना होगा तो उसको इस प्रकार से लॉजिकली आपको एज्यूम करना पड़ेगा। <coughs> अब union of set के प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, हिंदी में भी आपको union ही याद रखना पड़ेगा। Properties of A union B, properties of union of sets, समुच्चयों के संघ की कुछ विशेषताएं। देखो पहली चीज, आप ए union बी कहिए या आप बी union ए कहिए, दोनों वैल्यू कैसी होंगी, सेम होती हैं। इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं कम्यूटेटिव लॉ, कम्यूटेटिव लॉ या हिंदी में कहेंगे क्रम विनिमय नियम, विनिमय नियम, यानी कि A union B commutative law को फॉलो करता है। दूसरी बात, हम ए union बी निकालें और जो रिजल्ट आए उसका सी से union निकालें, या हम A union B union C निकालें, यानी ये ब्रैकेट सॉल्व करने के बाद union निकालें, वैल्यू विल बी सेम। इस लॉ को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं एसोसिएटिव लॉ, सिएटिव साहचर्य नियम हिंदी में कहा जाता है। ये साहचर्य नियम का फॉलो करता है, ठीक है। तीसरी बात जरा देखिए, एक सेट ए है, कोई भी एलिमेंट ले लीजिएगा ए बी सी, एक सेट बी है जो कि नल सेट है, फाई है, रिक्त समुच्चय है, इसमें कोई भी एलिमेंट नहीं है, और दोनों का union निकालो। अगर ए का union फाई से निकालो तो क्या आएगा? फाई आएगा, फाई का नियम होता है ये। चौथा, एक यूनिवर्सल सेट होता है, अभी हमने बताया है कि इसमें बहुत सारे एलिमेंट होंगे A B C up to Z, जहां से ये लिया गया है। मान लीजिए इसको आप इंग्लिश अल्फाबेट से ले रहे हो तो ये इंग्लिश अल्फाबेट का जो पूरा सेट होगा वो क्या होगा आपका, वो यूनिवर्सल सेट होगा। तो अगर ए union हम यू से करें तो क्या आएगा, यू आएगा। तो ये आपके union की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, ठीक है, इन्हें याद कर लीजिएगा, थोड़ा सा दिमाग लगा लीजिएगा, ये वेरीफाई करने के लिए आता है, ठीक है। अब बात करते हैं Intersection of सेट। दूसरा है Intersection of सेट, समुच्चयों का। अच्छा एक सेकंड, मैं union की बात कर रहा हूं, इसको अगर हम Venn Diagram में दिखाएं तो कैसे दिखाएंगे, देखो ध्यान से। जैसे मान लिया एक ए ले लें वन टू थ्री और बी ले लें, इसको बाद में बताते हैं, पहले पूरा देख लीजिए तब समझ में आएगा ज्यादा बेहतर तरीके से। देखिए Intersection of sets, Intersection of sets, समुच्चयों का सर्वनिष्ठ, intersection को कहा जाता है सर्वनिष्ठ। देखिए ध्यान से, अगर हमने एक सेट ए ले लिया वन टू थ्री और एक सेट बी ले लिया थ्री फोर फाइव, और अगर इनका intersection निकालेंगे तो intersection में ये कप टाइप का बना देते हैं, उल्टा कप ए, लेकिन उल्टा कप पढ़ते नहीं है, इसको पढ़ते हैं ए intersection बी। एक सेकेंड, इसको पढ़ते हैं आप ए intersection बी। इसमें करते क्या है, इन दोनों में जो कॉमन होता है, जो दोनों में होता है, आपने कहा थ्री दोनों में है तो इसको हम जो कॉमन होता है उसको लिखते हैं, ठीक है। ये तो आपका एग्जाम्पल हो गया। अब अगर इसको लॉजिकली दिखाएं तो देखिए कैसे दिखाएंगे। अगर कोई एलिमेंट ए intersection बी में है तो आप क्या देख रहे हैं कि जो एलिमेंट intersection में है वो ए में भी है और बी में भी है और पक्का है, जिसमें कोई if but नहीं है, तो आप कहेंगे कि x belongs to A और यहां एंड बना देंगे x belongs to B। And का साइन बना दो, कोई दिक्कत नहीं, या लिख दो एंड। यानी एंड का मतलब होता है जब दोनों में होता है तो वहां पर एंड का इस्तेमाल होता है, ठीक है। अगर इसको सेट उसमें लिखना चाहें ए intersection बी क्या होता है, तो आप लिखेंगे x such that x belongs to A and x belongs to B। तो एंड और आर को पकड़ने की कोशिश करिएगा, ठीक है। अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज समझ लीजिएगा। Properties of intersection of set क्या होता है, जैसे, अ, union की प्रॉपर्टीज होती है वैसे intersection की भी होती है। Properties of intersection of sets, पहली प्रॉपर्टी, आप ए intersection बी कहिए या आप बी intersection ए कहिए, value will be the same, दोनों की जो वैल्यू होगी वो सेम होगी। इसको कहेंगे आप कम्यूटेटिव लॉ, कम्यूटेटिव लॉ, क्रम विनिमय नियम, अभी हम बता चुके हैं हिंदी उसकी। दूसरी बात, आप ए intersection बी निकालने के बाद जो भी रिजल्ट आए उसका सी से intersection निकालिए या A intersection B intersection C करिए, <coughs> value will be the same. नियम कौन सा है ये? एसोसिएटिव लॉ, साहचर्य नियम को फॉलो करता है। अगला है, जैसे ए आप कह रहे हैं one two three, A B C ले लेता हूं, और बी कह रहे हैं आप फाइव, और एक यूनिवर्सल सेट ले रहे हैं ए बी सी से लेकर के जेड तक। ठीक, अगर मैं आपसे कहूं कि बताओ ए और फाइव में क्या कॉमन है, तो आप कहेंगे कुछ भी कॉमन नहीं है, तो this result will equal to five. अगर मैं आपसे कहूं कि ए intersection यू क्या होगा, तो जो कॉमन होगा, यानी कि किसके इक्वल होगा, ये ए के इक्वल होगा। तो ये इसकी प्रॉपर्टीज होती हैं। एक और प्रॉपर्टी इसकी है, A intersection B union C अगर निकालना है, इसको लॉजिकली प्रूफ भी आगे कराया जाएगा। A intersection B union C, तो ये हो जाता है ए intersection बी ब्रैकेट में, फिर ये बीच में आएगा union ए intersection सी। इसको कहा जाता है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, इसको कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, वितरण का नियम, वितरण का नियम, यानी जो सेट होता है intersection, वो डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को फॉलो करता है। इसका लॉजिकल प्रूफ भी आ सकता है, इसको प्रूफ भी कराया जाएगा, बहुत ध्यान से इसको करिएगा। अब एक चीज और, जब हम आर डी शर्मा डिस्कस करेंगे तो वहां पर ये सब लॉजिकल प्रूफ बताए जाएंगे। बहुत टेक्निकल बुक है, बहुत अच्छी बुक है। Difference of sets, अगला है difference of sets, समुच्चय का अंतर निकालना है। समझिएगा, हमने एक सेट लिया ए वन टू थ्री, एक सेट लिया हमने थ्री फोर फाइव, और आपको ए माइनस बी निकालना है। जरा समझिए, ए माइनस बी का मतलब ए के वो एलिमेंट जो बी में ना हो, ए के वो एलिमेंट जो बी में ना हो, वन टू। अगर मैं कहूं बी माइनस ए, तो आप कहेंगे बी के वो एलिमेंट जो ए में ना हो, यानी कि फोर फाइव। अगर इसको आप सेट कंसेप्ट में लिखना चाहें, जिसको कि आप रोस्टर फॉर्म आपने पढ़ा था, सेट बिल्डर फॉर्म, अगर इसको आपने सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना चाहें, सेट बिल्डर फॉर्म पीछे पढ़ाया गया है आपको, तो कैसे लिखेंगे ए माइनस बी को? आप लिखेंगे A minus B is equal to X such that इसको हमने बताया था कि इसमें सभी एलिमेंट भरे हुए हैं। X belongs to A and X does not belongs to B, और ये पक्की बात है कि A में बिलोंग करेगा और B में नहीं करेगा, नहीं करेगा, कसम से नहीं करेगा। और जब पक्की बात होती तो यहां क्या लगाया जाता है, एंड। जब भी पक्की बात आपसे कह दिया ये ऐसा होना ही है तो एंड, और जहां पर संभावनाएं हैं कि हो सकता है तो वहां पर और लगाते हैं। अच्छा, अगर लॉजिकली इसको लिखना चाहें, लॉजिकली तो आप कहेंगे अगर x a माइनस बी को बिलोंग करता है तो x a को बिलोंग करेगा एंड x b को बिलोंग नहीं करेगा। अगर कोई एलिमेंट a को बिलोंग करता है तो b को बिलोंग नहीं करेगा अगर वो a माइनस बी में है तो। X मींस एनी एलिमेंट, किसी एलिमेंट के बारे में बात कर रहे हैं तो ये लॉजिकली करेंगे। जब कभी डेरिवेशन करना होगा, प्रूफ करना होगा, तो वहां पर लॉजिकल प्रूफ लेकर के हम चलते हैं, ठीक है। एक और वर्ड आता है डिसजॉइंट सेट। ये देखो एक नए नए नाम आ रहे हैं यहां पर, तो होता क्या है कि नए नए नाम जो आते हैं ना एग्जाम में थोड़ा सा क्लिक करना पड़ता है। अब मान कोई नाम आ गया उसमें डिसजॉइंट सेट प्रूव करिए उसको। अब हमने तो पढ़ा है डिसजॉइंट सेट क्या होता है, लेकिन हमने पढ़ा था है नहीं, तो हमें कुछ कुछ याद रहता है, कुछ कुछ नहीं याद रहता है। तो उस समय एट प्रेजेंट आपको याद रखना पड़ेगा। देखिए डिसजॉइंट सेट क्या होता है, डिसजॉइंट सेट दो ऐसे सेट जिनमें कोई भी एलिमेंट कॉमन ना हो, two sets having no element common, उसको हम डिसजॉइंट सेट कहते हैं। यानी कि मान लिया मैंने एक एग्जांपल लिया, A is equal to one two three और B is equal to four five six, तो ये दोनों कैसे सेट होंगे, विसंघीत समुच्चय कहा जाता है। विसंघीत समुच्चय मतलब संघ उसका नहीं है, कोई चीज उसमें कॉमन नहीं है, तो डिसजॉइंट सेट होते हैं। अब मैं इन्हीं सभी सेट को Venn Diagram में शो करने की कोशिश करता हूं कि Venn Diagram में इसको कैसे शो किया जाएगा। जरा सावधान, बहुत ध्यान से समझिएगा। पहला एलिमेंट, हम पहला एग्जाम्पल लेते हैं। हमें कोई सेट ए मान लिया, मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं, वन टू थ्री है, और बी मान लिया थ्री फोर फाइव है। अगर मैं union निकालता हूं तो अभी हमने बताया है वन टू थ्री फोर फाइव। अगर मैं intersection निकालता हूं तो हमने बताया थ्री जो कॉमन हो। अगर मैं ए माइनस बी निकालता हूं तो ए के वो एलिमेंट जो बी में ना हो, वन टू। अगर मैं बी माइनस ए निकालता हूं तो बी को एलिमेंट जो ए में ना हो, यानी कि फोर फाइव।
ठीक, देखिए इन सभी को मैं Venn Diagram में शो कर रहा हूं। देखो वेन साहब क्या कहते हैं, उन्होंने कहा, जॉन वेन थे, कि एक रेक्टेंगुलर बॉक्स बनाइए, एक आयताकार बॉक्स बनाइए, इसके अंदर संसार का हर एलिमेंट घुसा हुआ है, गाय बकरी भैंस घोड़ा बकरी, A B C D one two three four, सब कुछ इसके अंदर भरा हुआ है। ठीक है, इसका नाम क्या दिया हमने, यूनिवर्सल सेट। ठीक, अब देखो आपको एक सेट ए बनाना है, तो एक सेट ए हमने बनाया ऐसे, ठीक, ये सेट ए बनाया। सेट बी बनाना है, लेकिन बी का कुछ पार्ट कॉमन है ए के साथ, तो हमने बी का वो पार्ट बनाया जो कॉमन है, ये ये बी हो गया। ठीक, अब अगर आपको intersection दिखाना है, पहले हम दिखाने जा रहे हैं कि इसमें से intersection कैसे दिखाओगे। Intersection मतलब कॉमन, तो कौन सा पार्ट कॉमन है, ये वाला पार्ट आपका कॉमन है, तो ये पार्ट क्या बताएगा, ए intersection बी। समझ में आया? यानी यहां पर क्या है, थ्री, यानी इस पार्ट में हम चाहें तो क्या लिख सकते हैं, थ्री लिख सकते हैं। तो ये पार्ट बताता है intersection. समझ में आ गई बात। दूसरी बात देखिए, आपको union दिखाना, एक में घिनापन नहीं करेंगे वरना कंफ्यूजन हो जाएगा। दूसरा, आपको Venn Diagram में ए union बी दिखाना है। देखो ये एग्जाम्पल हो सकता है, ये छुपा भी सकते हो, हम केवल Venn Diagram के बारे में बात कर रहे हैं। तो आप क्या करेंगे, एक रेक्टेंगुलर बॉक्स फिर बनाया आपने, ये क्या दिखाएगा, यूनिवर्सल सेट दिखाएगा। इसके बाद ए बनाइए, बी बनाइए, कुछ कॉमन दिखाता हुआ बना सकते हैं, अलग बना सकते हैं, ए और बी। तो इसमें जितना भी ए बी का पार्ट है पूरा, ये सब, ये पूरा पार्ट क्या बताता है, ए union बी। ये पूरा पार्ट मिलाकर के क्या बताएगा, ए union बी। अगर एलिमेंट लिखना चाहते हैं आप, आप बोले भाई ये लिखना चाहते हैं, तो देखिए क्या करेंगे आप, क्योंकि एलिमेंट दे दिए हमने आपको, ये यूनिवर्सल सेट है, ये ए है, ये बी है, ठीक है। पहले कॉमन क्या है, थ्री, तो यहां थ्री लिख दो। अब देखो ए में कितने एलिमेंट है, वन टू थ्री, तो आपने ए में वन लिखना है, टू लिखना है, थ्री ऑलरेडी ए के अंदर देखो है। बी क्या लिखना है आपको, थ्री फोर फाइव, तो थ्री ऑलरेडी है, फोर फाइव, इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो अगर एलिमेंट है तो ऐसे लिख दिया। अगर आपको केवल शेडेड पोर्शन, उसमें छायांकित पार्ट से दिखाना है कि कौन सा पार्ट union है, तो ये union दिखाता है, ठीक है। अब मान लिया आपको इस डायग्राम में ए intersection बी हो गया। तीसरी बात आपको दिखाना है ए माइनस बी या बी माइनस ए। देखो हमने क्या कहा, कॉमन हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है।
ये यूनिवर्सल सेट, इसके अंदर सभी प्रकार के एलिमेंट भरे हुए हैं। ये ए, ये बी, ये वाला जो पार्ट है आपका ए का, वो बाहर का पार्ट जिसमें बी ना हो, ये छोड़ दिया हमने। ये वाला जो पार्ट है वो क्या बताता है, ए माइनस बी, ठीक है। और बी का जो पार्ट ये वाला है जिसमें ए ना हो, देखो ए वाला सर्किल छोड़ देंगे आप, ये वाला पार्ट क्या बताता है, बी माइनस ए। तो इस प्रकार से हम Venn Diagram में A union B, B A union B, A intersection B, A minus B और बी माइनस ए को शो कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा जरा समझिएगा एक चीज और, अगर मान लिया कि ए और बी डिसजॉइंट सेट होते तब कैसे दिखाएंगे? अगर हमसे कहा जाए, एक नोट लिख लें कि ए एंड बी कैसे सेट हैं, डिसजॉइंट हैं। डिसजॉइंट का मतलब ये होता है, जिसको हिंदी में अभी हमने बताया कि ये विसंगीत हैं, मतलब इसमें कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं है। और आप इसको Venn Diagram में शो करिए, देखिए कैसे दिखाएंगे। ये Venn Diagram है, ये Venn Diagram है, ये यूनिवर्सल सेट है, कॉमन नहीं है तो ए और बी को अलग अलग दिखाओ, दिखा दिया, ये ए दिखा दिया, ये बी दिखा दिया। अब आपको दिखाना है ए union बी, तो आप ए और बी को मिला दीजिए, मतलब ए को भी शेड कर दीजिए और बी को भी शेड कर दीजिए, यानी सब मिला हुआ भाग क्या कहलाएगा, ए union बी। पहली बात। दूसरी बात, आपको ए Intersection बी बताना है, तो ये आपका रेक्टेंगल, ये यूनिवर्सल सेट, ये ए, ये बी, कोई भी पार्ट शेड नहीं करेंगे क्योंकि कुछ भी कॉमन यहां पर नहीं है, ठीक है। तीसरी बात, ये क्या दिखाया हमने, ए Intersection बी, जो कि क्या है, फाई, क्योंकि जो शेडेड पोर्शन होता है वो उसको रिप्रेजेंट करता है, यहां हमने कुछ भी शेड नहीं किया। अब देखिए तीसरी बात आपसे हमने कहा भाई ए माइनस बी दिखाइए, ठीक, ये वाला आप समझ लिया, आप इसी में समझा देता हूं। हमने कहा ए माइनस बी दिखाइए, तो ए का वो पार्ट जो बी में ना हो, तो पूरा पूरा ए बी में नहीं है, तो केवल ए पार्ट को शेड कर दीजिए, ठीक। हमने कहा बी माइनस ए दिखाइए, तो आप क्या करेंगे, क्योंकि ये डिसजॉइंट सेट है, यू अलग अलग बनेंगे, तो बी का वो पार्ट जो ए में ना हो तो केवल बी के पार्ट को शेड कर दीजिए। तो ये आपका डिसजॉइंट सेट होने पर Venn Diagram में रिप्रेजेंटेशन का तरीका होता है। एक बात और, जैसे ए और बी, ए बी का सबसेट हो तब क्या होगा, ए बी का सबसेट हो, यानी एक नोटिंग और है, कि if A is the subset of B, मतलब एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम दें तो ए अगर वन टू थ्री है तो बी जो है वो वन टू थ्री फोर होगा, यानी ए के सभी एलिमेंट बी के अंदर हैं। मैं फिलहाल Venn Diagram में एग्जांपल नहीं लिखता हूं, लेकिन मैं समझा रहा हूं कि अगर ऐसा हो तो क्या करेंगे। देखिए ध्यान से, भले बनाया कैसे जाएगा Venn Diagram. ये आप बनाएंगे यूनिवर्सल सेट, ठीक। अब ए बी का सबसेट है, मतलब ए पूरा का पूरा बी के अंदर बनाया जाएगा, यानी ये पूरा का पूरा बी और उसके अंदर ये ए, ये बी और ये ए, ठीक। अब अगर आपको दो तीन बना लेते हैं जिससे सब शो कर देंगे हम आपको। ये यूनिवर्सल सेट, ये पूरा का पूरा बी चूंकि बड़ा है और उसके अंदर ए पूरा का पूरा इसके अंदर है, ये बाहर बी अंदर ए, ठीक। एक और बना देते हैं, ये पूरा का पूरा बी और इसके अंदर ए, ये गोल बनेगा, बना लीजिएगा। अब जरा समझिएगा, हमको पहले पार्ट में ए union बी दिखाना है। union क्या होता है? ए और बी का पूरा मिला हुआ पार्ट, तो पूरे पार्ट को शेड कर दीजिए, तो ये क्या बताएगा? ए union बी। अगले पार्ट में ए Intersection बी बताना है। Intersection का मतलब कॉमन, कॉमन तो यही है पूरा ए का पार्ट, तो केवल ए के पार्ट को शेड करेंगे आप, ठीक है, केवल ये पार्ट शेड होगा। हमको यहां पर ए माइनस बी बताना है, ए के वो एलिमेंट जो बी में ना हो, ऐसा कुछ यहां है नहीं, क्योंकि ए के सभी एलिमेंट, भाई हम अगर आपसे यहां कहें ए माइनस बी निकालो, इसका मतलब क्या होता है? ए के वो एलिमेंट जो बी में ना हो, तो आप कहेंगे यहां कोई भी एलिमेंट नहीं होगा, that will be null set, कोई भी पार्ट यहां शेड नहीं किया जाएगा। अगर मैं कहूं बी माइनस ए, अगर मैं यहां आपसे निकलवा लेता बी माइनस ए, तो बी के एलिमेंट जो ए में ना हो तो वो क्या है, वो आप कहेंगे भाई फोर है, और यहां पर फोर कहां लिखा जाएगा? देखिए जो ए के अंदर लिखा जाएगा वो बी में है। अगर मैं यहां वन लिखता हूं तो ये ए में भी है और बी में भी है। अगर मैं यहां टू लिखता हूं, थ्री लिखता हूं और फोर बाहर लिखता हूं, तो बी माइनस ए निकालने के लिए केवल ये बाहर का पार्ट शेड करेंगे आप, ठीक है, ये आपका बी माइनस ए होगा। तो ये चार Venn Diagram है। जब ए बी का सबसेट होगा तब क्या होगा, ए बी का सबसेट होगा, बी ए का सबसेट होगा, डिसजॉइंट सेट होगा, Intersection क्या होता है और union क्या होता है। तो इस कंसेप्ट को समझिएगा। इसके बाद हम बात करेंगे एक्सरसाइज अगली जो वन पॉइंट, देखिए एक्सरसाइज बुक आपके पास ऑलरेडी होगी, इसलिए क्वेश्चन लिखने की जरूरत नहीं है। देखिए वन पॉइंट फोर का पहला क्वेश्चन समझिएगा।
1.4 पहला question, find the union of each of the following pair of sets. Union निकालना है। देखिए हिंदी में इसको सर्वनिष्ठ कहते हैं, सर्वनिष्ठ Intersection कहते हैं, इसको संघ कहते हैं, लेकिन हिंदी वालों को भी इंग्लिश वर्डिंग्स याद करनी पड़ेंगी, ठीक है। जैसे पहला पार्ट इसका है कि x is equal to one two one three five, one three five और y is equal to one two three, और आपसे कह रहा है कि इसका union निकालिए। तो union हमने बताया है कि भाई सभी एलिमेंट लिखने हैं, repetition should not be there. तो जब हम x union y निकालेंगे तो क्या लिखेंगे, 1 2 3 5। इसमें कोई भी ऑर्डर ले सकते हैं आप, पहले 1 लिखो, फिर 3 लिखो, फिर 2 लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन रिपीट नहीं करेंगे एलिमेंट को। 1 1 2 3 3 दो बार है तो नहीं लिखेंगे, एक बार लिखो चाहे 10 बार लिखो, एलिमेंट वो सेम माना जाता है, ठीक है। सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है कि A is equal to A E I O U, इन्हें मा-, मालूम होगा ये वॉवेल्स होते हैं इंग्लिश अल्फाबेट में, और B is equal to A B C, और आपसे कहा गया इनका union निकालो। बस मालूम है आपको इनके सभी A B C E I O U, A repeat है उसको एक बार लिखा जाएगा और सब एलिमेंट उठा के इसमें लिख दिए जाएंगे, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड पार्ट देखिए, इसका कहा गया इस ये आपका सेट बिल्डर फॉर्म में है, x such that A दिया गया है, x such that x is a natural number, x is a natural number, ये प्राकृतिक संख्या है, and multiple of three, multiple of three, 3 का गुणज है, मतलब 3 6 9 12, जो भी 3 की टेबल में आते हैं वे सभी एलिमेंट लिखने हैं। इसके बाद कहा गया बी दिया गया है x such that x is a natural number less than 6। हम चाहे तो ऐसे लिख सकते हैं x belongs to natural number and x is less than 6, not equal to 6। तो 6 से छोटे नंबर कौन से हैं, 1 2 3 4 5। फिर कह रहे हैं कि इनका union निकालिए, तो union निकालने का तरीका आपको बताया गया है, ए union बी, ए और बी के सभी एलिमेंट लिख देने हैं आपको। तो जब ए union बी लिखोगे तो 1 2 3 4 5 तक तो लिखेंगे लिखेंगे, और 5 बाद 6, 6 9 12 एंड सो ऑन। तो ये आपका union निकल आया फर्स्ट क्वेश्चन।
इसके बाद इसका फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, बहुत सारे पार्ट इसमें है। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, ये कह रहा है A is equal to x such that x belongs to natural number and x is greater than 1 and less or equal to 6, यानी कि 1 से बड़ा है, 1 नहीं है, और 6 या 6 से छोटा है, 6 भी यहां लेना है, तो क्या नंबर आएगा, 2 3 4 5 6। तो ये तो आपका आ गया ए। बी क्या लिखा हुआ है, x such that x belongs to natural number and x is greater than 6, 6 से बड़ा है, एंड लेस देन 10, 10 से छोटा है, यानी कि 7 8 9। तो अगर आपको इसे union निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, सभी एलिमेंट को कंबाइन करके लिख दीजिए, और चाहे तो उसे सेट बिल्डर फॉर्म में अगर लिख सकते हैं तो लिख सकते हैं। जैसे हमसे कहा जाए ए union बी निकालो तो हम लिखेंगे वन, सॉरी वन नहीं है, 2 3 4 5 6 7 8 9, ये आंसर हो गया। लेकिन अब चूंकि ये सेट बिल्डर फॉर्म में दोनों है, अगर सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे हम, हम लिखेंगे x such that x belongs to natural number, ये क्या है, 1 से बड़ा है और 10 से छोटा है, तो x is greater than 1 and less than 10। देखो लेस देन 10 लिख सकते हैं या लेस आर इक्वल टू 9 लिख सकते हैं, ठीक है, दोनों बातें सही हैं। तो ये आपका हो गया union का फर्स्ट क्वेश्चन NCERT का। जरा सेकंड क्वेश्चन समझिएगा, बहुत सारे क्वेश्चन हैं, बहुत जल्दी जल्दी बताए दे रहे हैं, बहुत इजी है, कोई टफ नहीं है इतना। इसमें कहा गया सेकंड क्वेश्चन, ए दिया है A B, A is equal to A B और B is equal to A B C. पहले आपसे कह रहे हैं कि इज ए सबसेट बी, क्या ए बी का सबसेट है? तो ये क्यों पूछ रहे हैं भाई, वो छोटी सी बात है, वो ये जानना चाहते हैं कि सबसेट का कंसेप्ट आपको क्लियर है कि नहीं है। तो आप कहेंगे इट इज सबसेट, आप लिखेंगे यस, क्यों लिखेंगे because all the elements, all the elements of A is in B, is ना लिखिए आर इन बी। चूंकि ए के सभी एलिमेंट बी में है इसलिए ये सबसेट तो हुआ। फिर कह रहे अच्छा बताइए what is A union B, तो ए union बी क्या होगा, ए बी सी, यानी दैट इक्वल टू बी, ये बी के इक्वल होगा, ठीक है।
थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहे हैं कि if A and B are two sets such that A subset B, ये कह रहे हैं कि अगर ए सबसेट बी है, बिल्कुल इसी को ध्यान में रखिएगा, एलिमेंट नहीं दिए, ए सबसेट बी का मतलब ए छोटा होगा बी बड़ा होगा, ए के सभी एलिमेंट बी में होंगे लेकिन बी में एक दो एलिमेंट ज्यादा होंगे। तो कह रहे हैं कि ए union बी क्या होगा, तो आप कहेंगे किसके इक्वल आएगा, वो बी के इक्वल आएगा। अब आप कहेंगे इतना छोटा क्वेश्चन क्यों दिया, वो जानना चाहते हैं कि भाई सबसेट का कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर नहीं है तो you can not write it, ठीक है। इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए फोर्थ में बहुत सारे पार्ट हैं। फोर्थ क्वेश्चन ये कह रहा है कि ए जो है वन टू थ्री फोर, बी है थ्री फोर फाइव सिक्स, सी है फाइव सिक्स सेवन एट, डी है सेवन एट नाइन टेन। फिर आपसे बहुत सारे पार्ट पूछ रहा है। पहला पार्ट वो पूछ रहा है कि भाई ए union बी क्या होगा, निकाल लेंगे। ए और बी के सभी एलिमेंट क्या आएंगे, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। फिर सेकेंड पार्ट में आपसे कह रहा है ए Intersection सी क्या होगा, union सी क्या होगा, तो ए और सी को कंबाइन कर दो तो one two three four five six seven eight. फिर आपसे कह रहा है बी union सी निकाल लेंगे, बी union डी निकाल लेंगे। फिफ्थ पार्ट में आपसे कह रहा है कि A union B union C. अब आप कहेंगे साहब ब्रैकेट तो लगा नहीं है, ये आपकी मर्जी, आप लगा दीजिए, ये लीजिए लगा दिया हमने। तो पहले ए union बी लिखिए, क्या आएगा, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, एक साथ लिख सकते हैं, सेवन एट लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। यह है कि इसके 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 सभी एलिमेंट इसके अंदर होना चाहिए और repetition should not be there, order having no problem, order कोई भी लिख सकते हैं। इसके अगला पार्ट अपने आप करेंगे। इसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, इसमें बहुत सारे पार्ट हैं, दस पार्ट यहां भी हैं, समझिएगा। इसमें अभी लॉजिकल एक्सरसाइज कोई इसमें नहीं आई है कि लॉजिकली उसके बताया गया हो, एग्जाम्पल से आपको वैल्यू पूछ रहा है। देखिए सिक्स क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए दिया गया है three five seven nine eleven, B दिया गया है सेवन नाइन इलेवन थर्टीन, बी है, सी दिया गया है इलेवन थर्टीन फिफ्टीन और डी दिया गया है सिक्सटीन शायद फिफ्टीन है, फिफ्टीन सेवनटीन। पहला पार्ट आपसे कह रहे हैं कि आप ए Intersection बी निकालिए, क्या होता है जो दोनों में कॉमन हो। क्या कॉमन दिख रहा है आपको? सेवन नाइन इलेवन, तो सेवन नाइन इलेवन ये होता है। अगला आपसे कह रहे हैं कि बी Intersection सी निकालिए, निकाल लेंगे। थर्ड आपसे कह रहे हैं कि A intersection C intersection D. अब आप कहेंगे साहब ब्रैकेट लगा दीजिए, तो पहले आप निकालो ए Intersection सी। ए और सी में क्या कॉमन दिख रहा है? इलेवन कॉमन दिख रहा है, तो ये इलेवन हो गया। और Intersection डी क्या है? डी है आपका फिफ्टीन सेवनटीन। क्या इन दोनों में कॉमन है? कुछ नहीं है। तो आप देखिए, या तो फाइव बना दीजिए अकेला, और या तो आप केवल एक ब्रैकेट करली बना दो, इसके अंदर कुछ भी मत लिखना। ऐसा नहीं कि आपने इसके अंदर फाइव लिख दिया तो नल सेट होता, जी नहीं, ये गलत है। ठीक है, दोनों तरीके से लिख सकते हैं। फोर्थ पार्ट अपने आप करेंगे, फिफ्थ अपने आप करेंगे। सिक्स पार्ट देखिए, A intersection B union C. आपको याद होगा अभी डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ हमने बताया था, तो उसको नहीं करना है आपको। देखिए ए Intersection ए क्या है? Three five seven nine eleven, intersection B union C, इन दोनों को मिला दो तो क्या आएगा? Seven nine eleven thirteen fifteen. फिर दोनों को कॉमन निकालो, Intersection लगा है ना, तो देखो थ्री वहां नहीं है, फाइव वहां नहीं है, सेवन है, सेवन है, नाइन है और इलेवन है। और अगर डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगाना चाहें, क्या हमने अभी बताया है कि ए, इसके पहले वाले वीडियो में देखेंगे आप, A intersection B union A intersection C, तो ये वैल्यू भी सेम यही निकलेगी। तो ये आपका सिक्स पार्ट है। सेवेंथ अपने आप करेंगे, एट्थ अपने आप करेंगे, ये टेंथ पार्ट देखिए इसका। टेंथ पार्ट क्या कह रहा है? टेंथ पार्ट ये कह रहा है कि A union D intersection B union C. पहले ए और डी का union निकालो, ए और डी को मिला दो, क्या आएगा? Three five seven nine eleven. फिर बी और सी को मिला दो, ये मिला दो, क्या आएगा? सेवन नाइन इलेवन थर्टीन और फिफ्टीन। फिर इनका Intersection निकालो, कॉमन क्या दिख रहा है आपको? सेवन नाइन इलेवन, तो क्या आएगा? सेवन नाइन इलेवन। तो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया। ठीक है, इसके बाद अगला देखिए, बहुत ध्यान से करिएगा इसको, टफ नहीं है, लेकिन यह है कि इन वर्ड्स को मेमोराइज करना ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड चीज है। देखिए सेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, पहले इसको पहचानिए। ये कह रहे हैं A is equal to x such that x is a natural number, x such that x belongs to natural number. हम इसको इंडिकेट करेंगे तो इसको अपने मन में या यहां लिख दो नेचुरल नंबर वन, मतलब one two three and so on, ये नेचुरल नंबर हो गया। बी क्या कह रहा है, x such that x is an even natural number. अब हर इंडिकेशन नहीं मिलेगा, x is an even natural number मतलब सम प्राकृतिक संख्याएं, सम संख्याएं इवन वो होती हैं जो दो से डिविजिबल हो, तो क्या आएगा दो चार छह आठ एंड सो ऑन। तो बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो एक से लेकर के सौ तक हिंदी में गिनती नहीं आती होंगी, सीख लीजिए उसे। इसके बाद डी यहां पर है, सी यहां पर अभी है, x such that x is an odd natural number, x is an odd natural number, natural number, odd number आप जानते हैं जो दो से डिवाइड नहीं होते, one three five and so on. और डी जो है वो कह रहा है कि x is a prime natural number, x such that x is a prime natural number. अब बहुत सारे होंगे, ये होगा दो प्राइम नेचुरल प्राइम नंबर क्या होते हैं जो वन से और अपने आप से डिवाइड हो, अलग अलग दो नंबर, वन और अपने आप से, केवल वन से नहीं, वन इज नॉट प्राइम, तो थ्री फाइव सेवन इलेवन और बहुत सारे नंबर होंगे। ये ए बी सी डी का इंट्रोडक्शन है। अब आपसे पहला पार्ट कह रहे हैं कि आप ए intersection बी निकालिए। देखो जरा intersection क्या निकलेगा इसमें, यही निकलेगा आपको, यानी ये निकलेगा टू फोर सिक्स एट। अब इसको चाहे तो ये लैंग्वेज लिख सकते हैं कि x such that x is an even natural number लिख, लिखा जा सकता है। सेकेंड पार्ट आपसे क्या कह रहे हैं कि बी ए intersection सी निकालिए। ए सी में क्या कॉमन है, ये कॉमन है, तो ये हो जाएगा वन थ्री फाइव। वो आंसर ऐसे नहीं देंगे, आंसर इसी फॉर्म में देंगे क्योंकि इस फॉर्म में आ सकता है। थर्ड पार्ट क्या कह रहे हैं, A intersection D, देखिए ए का मतलब सब नंबर और डी का मतलब केवल ये वाले नंबर, तो यही कॉमन होंगे, तो यही आएगा two three five seven and so on, ये ये लिखेंगे आप प्राइम नंबर। फोर्थ पार्ट क्या कह रहे हैं, बी Intersection सी, कुछ कॉमन दिख रहा है आपको? नहीं, तो इसको क्या लिखेंगे आप, फाइव। फिर आपसे फिफ्थ पार्ट क्या कह रहे हैं, बी Intersection डी, कॉमन दिख रहा है कुछ, बी और डी, बी और डी, केवल दो ऐसा नंबर होगा जो इवन भी होगा और प्राइम भी होगा। Two is only even number which is prime. और C intersection D, six part, C कहां है ये, इसमें क्या कॉमन दिख रहा है आपको, टू को छोड़ के नहीं, सॉरी टू को छोड़ के नहीं, केवल ये वाले नंबर लिखे जाएंगे आपके। Intersection निकालना है तो थ्री फाइव, भाई कोई इवन नंबर तो प्राइम हो नहीं सकता दो को छोड़ करके, क्योंकि हर नंबर दो से डिवाइड हो जाएगा, तो three five seven and so on. आप चाहें तो लिख सकते हैं x such that x is a prime number excluding two, दो को छोड़ करके। तो ये आपका हो गया Intersection निकालना, ये सेवेंथ क्वेश्चन हो गया। जरा एट्थ समझिएगा। एट्थ में कहा गया कि भाई बताओ इसमें डिसजॉइंट सेट कौन से हैं। तो जब तक डिसजॉइंट का कंसेप्ट क्लियर नहीं है तब तक आप डिसजॉइंट नहीं लगा सकते। Which of the following pairs of set are disjoint? Eighth set of pair of disjoint set निकालना है, पेयर ऑफ disjoint sets. आपको बताया जा चुका है डिसजॉइंट सेट कौन से होते हैं। डिसजॉइंट जिसमें कोई भी चीज ज्वाइंट ना हो। भाई ज्वाइंट का मतलब ये होता है कि एक बिजनेस हम कर रहे हैं, कुछ चीजें आपकी और कुछ चीजें हमारी उसमें ज्वाइंट हैं, तो अगर जिसमें ज्वाइंट ना हो वो डिसजॉइंट होता है। तो अब जरा सेट में एलिमेंट को देखिए जिसमें कोई एलिमेंट कॉमन ना हो उसको डिस। इसमें इन्होंने कहा ए है, पहला पार्ट देखिए, ए दिया है वन टू थ्री फोर और बी दिया है x such that x is a natural number और x is greater or equal to four और लेस आर इक्वल टू सिक्स, मतलब फोर फाइव सिक्स ये हो गया। अब ये डिसजॉइंट है कि नहीं है? आपने कहा नहीं है और आंसर लिख दिया, हमने जीरो कर दिया। क्यों, कैसे नहीं है भाई, क्यों आप बता रहे हो? तो आप सब में से ए Intersection बी निकालेंगे। अगर इसमें कोई एलिमेंट ना हो, यानी ए Intersection बी जो है वो क्या आना चाहिए, फाई, तो डिसजॉइंट होंगे। अगर फाई नहीं है तो डिसजॉइंट नहीं होंगे। तो साफ साफ दिख रहा है four is common is not equal to five, ये नल सेट नहीं है, रिक्त समुच्चय नहीं है, तो दे आर नॉट डिसजॉइंट। ठीक है, इसी प्रकार से सेकेंड पार्ट में देख रहे हैं ई और ई यहां पर कॉमन है, थर्ड पार्ट कहा गया x such that, third part देखिए, थर्ड पार्ट में एक सेट ए मान लीजिए, x such that x is an even integer, even integer not natural number, integer word use किया गया है, यानी कि पूर्णांक के बारे में बात कर रहे हैं। तो इवन क्या होगा, दो चार छह आठ, ये हो गया, माइनस दो माइनस चार माइनस छह, इस प्रकार से इवन इंटीजर होगा। ठीक है, बी क्या है, ऑड इंटीजर, तो ऑड मतलब zero one three five minus one minus three minus five. क्या इनमें कोई चीज कॉमन है? जी नहीं, जीरो शायद इवन माना जाता है। तो ए Intersection बी क्या है, फाइव, तो ये आपका रिक्त समुच्चय है, इसका मतलब ये डिसजॉइंट सेट होंगे। ठीक है, नाइन्थ क्वेश्चन देखिएगा जरा ध्यान से। सिक्स साइज को हम कंप्लीट किए दे रहे हैं, लगभग अब सेट थ्योरी खत्म होने वाली है। धीरे धीरे आपको मॉडर्न एल्जेब्रा की तरफ धकेला जा रहा है, यानी कि एक ऐसी दुनिया जो लॉजिकल प्रूफ की तरफ चलती है, बहुत टेक्निकल दुनिया है। जब आप इंटर पास करके बीएससी वगैरह में जाएंगे और एमएससी वगैरह करेंगे मैथमेटिक्स से, तो वहां इसकी एक पूरी बुक चलेगी, वहां कहीं आपको वन टू थ्री फोर नहीं दिखेंगे, ए बी सी डी बस दिखेंगे, सब लॉजिकल। तो बहुत ध्यान से पढ़िएगा। देखिए नाइन्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक सेट ए है थ्री सिक्स नाइन जो बारह फिफ्टीन एटीन ट्वेंटी वन, बी है फोर एट ट्वेल्व सिक्सटीन ट्वेंटी, यानी ये थ्री का मल्टीपल है, ये फोर का मल्टीपल है। और सी है दो चार सिक्स एट टेन ट्वेल्व फोर्टीन सिक्सटीन, यानी इवन नेचुरल नंबर है। और डी है फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी, फाइव का मल्टीपल है। और आपसे कहा गया पहला पार्ट कि ए माइनस बी निकालो, मतलब ए के वो एलिमेंट जो बी में ना हो, तो थ्री नहीं है, सिक्स नहीं है, जो चार से डिवाइड हो रहा है वो नहीं है बस, और सब होगा थ्री सिक्स नाइन फिफ्टीन एटीन और ट्वेंटी वन। ये पहला पार्ट। सेकेंड पार्ट आपसे कह रहा है कि बी माइनस ए निकालो, यानी बी को एलिमेंट जो ए में ना हो, केवल ये लफड़ा कर रहा है, तो four eight sixteen and twenty. Third part क्या कह रहा है, बी माइनस सी निकालो, निकाल लेंगे। बी के एलिमेंट जो सी में ना हो, बी के वो एलिमेंट फोर है यहां, एट है यहां, ट्वेल्व है यहां, सिक्सटीन है यहां, तो यहां क्या बचेगा, ट्वेंटी नहीं है केवल। ठीक है, फोर्थ पार्ट क्या कह रहा है, हमने शायद पूरे पार्ट नहीं इसमें लिखे हैं। फर्स्ट पार्ट है ये, ये फोर्थ पार्ट है, रेंडमली हमने बताने की पहले सोची थी। ये सेवेंथ पार्ट है, ये, ये टेंथ पार्ट है। डी माइनस बी, डी के एलिमेंट जो बी में ना हो, डी के एलिमेंट जो बी में ना हो, कोई एलिमेंट या ट्वेंटी है, क्या होगा, five ten fifteen, five ten fifteen. और इसका twelfth part D minus C, D की एलिमेंट जो सी में ना हो, ये टेन है तो five fifteen twenty, five fifteen twenty. अब आप कहेंगे इतनी छोटी साइज, इतना NCERT, जी जी हाँ, जी हाँ, वो ये जानना चाहते हैं कि ए माइनस बी आपको आता ही नहीं आता, बस और कोई मतलब यहां नहीं है। इसी प्रकार से टेंथ अपने आप करेंगे। एलेवेंथ क्वेश्चन देखिएगा ध्यान से, देखिए एलेवेंथ क्या कह रहा है, कह रहे हैं R is the set of real number, R है is set of real number, मतलब इसमें जितने भी वर्ड में नंबर हैं वो चाहे वन हो, चाहे वन बाई टू हो, चाहे अंडर रूट थ्री हो, चाहे वन बाई सेवनटीन हो, चाहे point one point zero zero five four seven कुछ भी हो, सब रियल नंबर होंगे। शर्त एक है कि अंडर रूट के अंदर निगेटिव नहीं आना चाहिए। और क्यू है यानी ये वास्तविक संख्या के बारे में बात कर रहे हैं, एक ऐसी संख्या है, वास्तविक संख्या है। और क्यू जो है वो है रेशनल नंबर। रेशनल नंबर का मतलब होता है जिसको पी अपान क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है, यानी ये अंडर रूट फाइव भी हो सकता है, ये अंडर रूट फाइव नहीं हो सकता है, बस ये समझ लीजिएगा, ठीक है। और सब हो सकता है रेशनल नंबर। ये आपका one point seven two three two one two one zero zero four ये भी हो सकता है, लेकिन ये कंप्लीट होगा, अगर ये है तो है, बस पूरा नहीं होगा। मतलब ये टर्म जो डेसिमल होगा एक डिजिट के बाद रुक जाएगा। तो बड़ा कौन, रेशनल नंबर, छोटा कौन, सॉरी बड़ा कौन, रियल नंबर, छोटा कौन, रेशनल नंबर। सभी ये नंबर इसमें है, इसके सभी एलिमेंट इसमें नहीं है। तो ये कह रहे हैं कि आर माइनस क्यू क्या होगा, आर माइनस क्यू यानी आर के वो एलिमेंट जो इसमें ना हो। रेशनल का मतलब परिमेय होते हैं, और जो परिमेय नहीं होते हैं वो क्या होते हैं, इरेशनल। जो अपरिमेय होते हैं, अपरिमेय कैसे नंबर होते हैं, जैसे ये आपके अंडर रूट फाइव है या इस प्रकार का जो नंबर है जिसका कभी डेसिमल खत्म ही नहीं होता है, तो यानी ये क्या निकलेगा, इरेशनल नंबर, यानी कि अपरिमेय संख्या निकलेगी। ठीक है, तो ये आपका इलेवेंथ क्वेश्चन है। ट्वेल्थ में इन्होंने कहा है कि भाई एक सेट है, उसमें कुछ बातें बताई गई हैं और आपसे कहा गया ये ट्रू फॉल्स, सत्य है या असत्य है ये बताओ। उसको देख करके आप लगा सकते हैं। देखिए ध्यान से, पहला पार्ट इन्होंने कहा कि टू थ्री फोर फाइव और यहां है थ्री सिक्स, ये दो सेट हैं और ये कह रहे हैं दे आर डिसजॉइंट, ये विसंगीत है कि नहीं है। अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया है डिसजॉइंट सेट का मतलब होता है जिसमें कोई भी एलिमेंट कॉमन ना हो। जरा देखिए इनमें से क्या दोनों में कोई एलिमेंट कॉमन है? शायद एग्जाम्पल गलत नोट कर दिया है नंबर two three four five three six, हाँ ठीक है, ये डिसजॉइंट सेट है नहीं है, फॉल्स है, क्योंकि यहां पर इंटरसेक्ट, अब चूंकि प्रूफ नहीं करना है आपको, अदरवाइज हम कहते हैं इनका intersection थ्री है तो ये डिसजॉइंट नहीं है, यानी ये क्या ऐसा है, ये गलत है। उसी प्रकार से आगे ए ई आई ओ यू लिखा हुआ है, सेकेंड पार्ट में लिखा है ए ई आई ओ यू लिखा हुआ है और ए बी सी डी लिखा हुआ है, ए बी सी डी लिखा हुआ है, और ये कह रहे हैं डिसजॉइंट है, ये डिसजॉइंट है, ये है नहीं है, इसमें ए आ गया, ये भी आपका फॉल्स है। थर्ड क्या कह रहा है, टू सिक्स टेन फोर्टीन और दूसरा है three seven eleven fifteen, three seven eleven thirteen, ये डिसजॉइंट है, यस ये ट्रू है, क्यों कोई एलिमेंट कॉमन नहीं है। अगला है टू सिक्स टेन और थ्री सेवन इलेवन डिसजॉइंट है, यस। तो इस प्रकार से इसको कर लीजिएगा। ये एक्सरसाइज आपकी है वन पॉइंट फोर, इसके बाद आगे डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.